नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Focus Study With Abhi में। तो चलिए देखते हैं कि जो हम लोग पढ़ रहे हैं तो क्या वाकई अब हम लोग पीसीएस लेवल के भी क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं। एक बात तो आप याद रखिए कि जब आप पीसीएस की बात कर रहे होते हैं और ख़ास करके बीपीएससी और यूपीपीसीएस, यहाँ पे क्वेश्चन का पैटर्न अगर बात मतलब क्वेश्चन का लेवल बोले तो बहुत अच्छा होता है। अच्छा होने का मतलब ये है कि रटी रटाई चीज़ें आपको नहीं मिलेगी। जो हम लोग आप कई किताबें पढ़ लेंगे तो कई किताबें पढ़ने के बाद भी आपको यहाँ पर अपना दिमाग का यूज़ करना पड़ेगा। मतलब कि आपको वो कॉन्सेप्ट, वो टॉपिक पे आपका कितना कमांड है, क्लैरिटी है। तो हमने चार टॉपिक अभी फिजिक्स में हम लोगों ने पढ़ा है। चार टॉपिक में आपके तीन सवाल पूछेगा और तीनों के तीनों आप बना सकते थे अगर पूरा का पूरा लेक्चर अभी हम लोगों ने फिजिक्स में ट्वेंटी नाइन्थ लेक्चर कंप्लीट किए हैं और जो शिद्दत से सारी चीज़ें कंप्लीट की हैं। आप बीपीएससी में चले जाओ, यूपीएससी, सीडीएस, एनडीए की मैं बात कर रहा हूँ, उसके सवाल बनेंगे। आपका रेलवे, alp technician, जेई जो भी एग्जाम होगा भाई। तो देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया। सबसे पहले लाइट चैप्टर का क्वेश्चन लेते हैं, छठा नंबर का क्वेश्चन है। देखिए क्या बोला गया है कि 20 सेंटीमीटर की फोकस दूरी के एक उत्तल लेंस की सतह पर बोला क्या गया है कि आपको उत्तल लेंस दिया गया, इंग्लिश वाले कॉन्वेक्स लेंस दिया गया है और फोकस दूरी यानी कि फोकल लेंथ दी गई है 20 सेंटीमीटर पर। सफ़ेद घोड़े का प्रतिबिंब बनाने के लिए बड़ी संख्या में काले रंग की पट्टियाँ बनाई जाती है, तो वह प्रतिबिंब कैसा होगा। मतलब आपको इमेज के बारे में पूछा गया है कि वो उसकी मतलब चमक के बारे में पूछा जाएगा मेन मेनली यहाँ पे कि वो कम चमक वाला एक घोड़ा होगा, काली पट्टियों का एक जेबरा बनेगा, कैसा प्रतिबिंब होगा उसके बारे में पूछा गया। तो देखिए उत्तल लेंस की जब हम बात कर रहे होते हैं, ये आपके उत्तल लेंस है, ये आपका फोकल लेंथ हो गया, ये आपका टू एफ हो गया, ठीक है, यानी कि सेंटर, ये आपका ऑप्टिकल सेंटर। आपकी इमेज जो भी बन रही होगी इधर बन रही होगी, क्योंकि ये कैसी होती है, कॉन्वेक्स लेंस आपकी कन्वर्जिंग नेचर का होता है, यानी कि ये क्या होता है आपका अभिसारी। और एक आपका कंडीशन होता है जब आप कहाँ फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में जब ऑब्जेक्ट रखते हैं तो आपकी इमेज वस्तु की ओर बनती है और बड़ी बनती है और सीधी बनती है, ठीक है, इतना क्लियर है। तो देखिए यहाँ क्या बोला गया आपसे कि जो 20 सेंटीमीटर की फोकस दूरी पे जो आपके उत्तल लेंस की सतह पर जो आपका सफ़ेद घोड़े का जो हमें क्या करना है, एक प्रतिबिंब बनाना है। याद रखिएगा, देखिए यहाँ बोला गया व्हाइट कलर का आपको क्या चाहिए, घोड़ा चाहिए, व्हाइट कलर का आपका हॉर्स चाहिए, यानी कि इमेज चाहिए। और उसके लिए क्या किया गया है कि बड़ी संख्या में, यहाँ पे देख सकते हैं, बड़ी संख्या में काले रंग की पट्टियाँ, पतली पट्टियाँ बनाई जाती है। अब एक चीज़ तो ये याद रखिएगा, ये जो हम, ये क्या होता है, ये वाला जो सेक्शन देख रहे हैं इतना, ठीक है ना, यानी ये पहले क्या था, स्फेरिकल फॉर्म में था, इसको आपने क्या किया, कट किया, तो ये आपका क्या हो गया, एक गोलाकार या फिर बोल सकते हो स्फेरिकल लेंस का फॉर्म फॉर्मेशन होता है। हम लोग दो ये समझे थे, इस प्रकार से हमने इसको क्या किया था, इंटरसेक्ट किया था। तो ये जो आप देख रहे हैं इतना कर्वेचर आप बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑप्टिक्स या लाइट चैप्टर में अपार्चर, ठीक है। यानी लाइट अगर इधर से आएगी तो इसको तो ये कन्वर्ज नहीं करेगी, लेकिन इतने दूर तक जो भी लाइट आएगी ये लेंस यानी कि उत्तल लेंस क्या करेगी, इसको कन्वर्ज करेगी, ठीक है। एक चीज़ तो ये क्लियर है। अब हमें कैसी इमेज चाहिए, वाइट इमेज चाहिए, लेकिन जो है यहाँ पर काले रंग की पट्टियाँ बनाई जा रही है। तो देखिए काले रंग के कारण जो भी इमेज बनेगी ना उसकी इंटेंसिटी थोड़ी सी कम बनेगी, इमेज की जो इंटेंसिटी होगी वो थोड़ी कम होगी। तो बहुत सिंपल सा सवाल था, कॉमन सेंस भी से भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। कम चमक वाला आपका एक घोड़ा बनेगा उस प्रतिबिंब के बारे में। अब आइए सतवां सवाल क्या पूछा गया है साउंड चैप्टर से।
कि ध्वनि की तीक्ष्णता, ठीक है ना, तीक्ष्णता किसके द्वारा निर्धारित की जाती है, ध्वनि के वेग से, आयाम से, तरंग दैर्ध्य से। तो देखिए यहाँ पे ध्वनि की तीक्ष्णता मतलब समझ में आ रहा है, मतलब कि एक तरह से समझिए कि कितना, जैसे कि बोल सकते हो उसको क्या कि लाउडनेस के बारे में बात की जा रही है, यानी कि कितना अधिक तीव्र आपको सुनाई पड़ता है ना साउंड, वो किसके ऊपर निर्भर करता है। तो हमने क्या बताया था, intensity directly proportional to A square. A square क्या होता है आपका आयाम इसको बोलते हैं और एम्पलीट्यूड कहते हैं। तो किसके ऊपर निर्भर करेगा, ध्वनि के आयाम पर, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। अब एक और क्वेश्चन आपका पूछा गया है तो उस क्वेश्चन पे भी हम लोग आते हैं यहाँ पर। हाँ, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन था। देखिए बहुत ईजी सवाल है, अगर इन पर थोड़ा सा अगर आपका कमांड होगा तो। एक संगीत कार्यक्रम में ऑर्केस्ट्रा बजाने से पहले एक सितार वादक जो है तनाव को समायोजित करने का कोशिश करता है और स्ट्रिंग का उपयुक्त स्ट्रिंग को उपयुक्त रूप से बांधता है। ऐसा करके वह क्या ठीक करने की कोशिश करता है। देखिए क्या बोला कि कोई एक संगीत कार्यक्रम है, ठीक है ना, संगीत कार्यक्रम हो रहा है, उसमें क्या लाया गया, ऑर्केस्ट्रा लाया गया, ठीक है ना। और ऑर्केस्ट्रा बजाने से पहले क्या किया गया है, जो सितार वादक है वो जो तनाव को समायोजित करने की कोशिश करता है और जो स्ट्रिंग लगी होती है ना, जो सितार वादक में आप यहाँ पे आप देखे होंगे कि स्ट्रिंग लगी होती है और आपने कई बार उसको देखा होगा यहाँ पे कसते हुए, कभी लूज करते हुए, तो स्ट्रिंग को क्या करता है, क्या कर रहे हैं वो उपयुक्त रूप से बांधता है। ऐसा करके वो क्या ठीक करने की कोशिश करता है। तो देखिए सितार वादक जो है, सितार बजा रहे हैं भाई, सितार से जो भी आवाज़ निकलेगी वो क्या होनी चाहिए, थोड़ी मिठास होनी चाहिए। यानी कि यहाँ पर बात किसकी हो रही है, पिच की बात हो रही है, यानी कि तारत्व की बात हो रही है। समझ में आ रहा है, तारत्व की बात हो रही है। और अगर तारत्व की बात हो रही है तो पिच किस पे डिपेंड करती है, आपकी फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करती है। और अगर आप बात बात कर लिया जाए कि मोटी आवाज़, यानी कि मोटी आवाज़ कहने का मतलब है कि हार्ड आवाज़ होगा, ठीक है ना, मतलब मधुर आवाज़ नहीं होगी, मोटी आवाज़ होगी, तो उसमें पिच का क्या कंडीशन होगा, लो पिच होगा। और अगर लो पिच है तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, लो फ्रीक्वेंसी होगी। यानी पिच क्या होता है, डिपेंड्स ऑन फ्रीक्वेंसी। तो सिंपल सा सवाल है भाई, इसका उत्तर आप तुरंत ट्रिक करके आएंगे क्या, कहाँ आवृत्ति, अब बस खोजें आप आवृत्ति कहाँ, तो ऑप्शन ए में आपको आवृत्ति मिलेगा। अन्य वाद्य यंत्रों की आवृत्ति के साथ सितार स्ट्रिंग की आवृत्ति, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। ठीक, तो देख सकते हैं कितना टफ सवाल है और कितना इजी सवाल है, आप किस प्रकार से उसको अप्लाई कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि जो हम लोग पढ़ रहे हैं, जो समझ रहे हैं, लेकिन अच्छे एग्जाम पे जैसे कि देखिए बीपीएससी वगैरह में क्या था, कुछ नहीं, आपको एग्जाम्पल दे दिया गया, एक संगीत वादक सितार वादक को ले लिया गया, एक कार्यक्रम आयोजन कर दिया गया और वहाँ पे आपसे पूछने का मतलब यही है कि वो पिच पूछना चाहते हैं, लेकिन वो पिच डायरेक्ट लिख करके नहीं, आपको पूछा जा रहा है कि क्या आप उसको अप्लाई कर पा रहे हैं दैनिक जीवन में भी, बस इतना सही। और जब क्या होता है कि जब अप्लाइड फिजिक्स की बात हो जाती है या फिर अप्लाइड केमिस्ट्री, अप्लाइड बायोलॉजी, ठीक है ना, जिसको हम लोग अपने दैनिक जीवन में चीज़ों को अप्लाई करते हैं, तो वो ये सब जो कमीशन है ना उससे क्वेश्चन में आती है। वो थोड़ा सा टिपिकल तो कह नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ अगर आप अप्लाई अच्छे से कर पा रहे हैं तो फिर आपके लिए ईजी है, नहीं कर पा रहे तो हार्ड है, बस इतनी सी बात है भाई। चलिए अगले हम लोग वीडियो में आएंगे और हो सकता है वर्क एनर्जी पावर से स्टार्ट करेंगे या लाइट का और कुछ भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।